Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Royal Challenger Bangalore versus Mumbai Indians Ipl match जो खेला जाएगा महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन पुणे में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस होने वाले हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करते हैं वेन्यू की। सो महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में मैच होने वाला है। अभी तक यहाँ 41 मैच खेले गए हैं और जो है दोनों बैटिंग फर्स्ट करते हुए बैटिंग सेकंड करते हुए ज्यादा अंतर नहीं है। 20 बार जो है बैटिंग फर्स्ट करती हुई टीम जीती है और सेकंड चेज करते हुए 21 बार टीम जीती है। हाई जो एवरेज यहाँ पर फर्स्ट इनिंग स्कोर रहता है वो 160 का रहता है और जो हाईएस्ट स्कोर है वो सीएसके ने बनाया हुआ है 221 और पंजाब का लोएस्ट स्कोर है। इस सीजन यहाँ पर तीन मैचेस हुए हैं। जो पहला मैच हुआ था उसमें हमने काफी हाई स्कोरिंग मैच देखा था जहां पर आरआर ने काफी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी और 210 रन बनाए थे और वो वाला मैच वो आसानी से जीत गई थी। फिर दूसरा जो मैच हुआ उसमें जो गुजरात ने 171 रन बनाए थे और वो मैच भी गुजरात ने डिफेंड कर लिया था। और जो लास्ट मैच हुआ था वो 161 रन बनाए थे यहाँ पर मुंबई ने और केकेआर ने वो चेस कर लिया था। सो लेकिन जो देखने वाली बात है कि स्कोर जो है वो डिप कर रहा है और यहाँ पर बॉलर्स में जो बॉल कटर फेंक सकते हैं बॉलर्स वो यहाँ पर विकेट्स निकाल सकते हैं। फास्ट बॉलर्स जिनके पास वेरिएशन है वो ऐसे बॉलर्स जो है विकेट यहाँ पर निकाल सकते हैं। सो इस चीज का ध्यान रखना है। सो हमें 160 रन वाला मैच जो है वो जरूर हमें देखने को मिलना चाहिए। प्लस विकेट्स भी मुझे लगता है ठीक ठाक इस मैच में गिरने वाले हैं। बात करते हैं टीम्स की। सो यहाँ पर रॉयल चैलेंजर बैंगलोर आरसीबी की तरफ से एक चेंज होने वाला है। ग्लेन मैक्सवेल की वापसी इस मैच में हो जाएगी, सो वो रदरफोर्ड को रिप्लेस कर देंगे। बाकी और कोई चेंज होता हुआ यहाँ से नजर नहीं आ रहा है। बात करते हैं Mumbai Indians की। सो यहाँ पर एक से दो चेंज हो सकते हैं। टीम काफी हार रही है, अभी तक जीती नहीं है एक भी मैच, सो एक से दो चेंजेस एक्सपेक्टेड है। डैनियल सैम्स की जगह फेबियन एलन को टीम ट्राई कर सकती है, जिनका लास्ट मैच काफी बेकार रहा था, पैट कमिंस ने बहुत ज्यादा पिटाई करी है। सो यहाँ पर फेबियन एलन को टीम मौका दे सकती है। राइली मेरेडिथ भी एक ऑप्शन है। प्लस यहाँ पर बेजल थम्पी की जगह जो है टीम चाहे सो जयदेव उनादकट को भी ला सकती है। सो ये जो दो चेंज हैं ये हो सकते हैं, बाकी और कोई चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। यहाँ पर बात करते हैं बल्लेबाजी की। सो बल्लेबाजी नया फीचर लाया है स्पोर्टेक्स। अगर आपको लगता है कि आज कौन जीतने वाला है आपको पता है, सो आप अपने ओपिनियन पर हाँ या ना में जवाब देकर रियल कैश कमा सकते हो बल्लेबाजी पर। सो डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE Refer Code है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना। बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की।
सो हेड टू हेड में बात करें सो आरसीबी ने 12 मैच जीते हैं और यहाँ पर एमआई ने जीते हैं 19 मैच। सो एमआई का जो है वो हेड टू हेड रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा है, लेकिन पिछले चार मैच में तीन बार जो है आरसीबी ने जीता है, ये भी एक ध्यान रखने वाली बात है। मोस्ट रन्स की बात करें तो विराट कोहली के सबसे ज्यादा रन है यहाँ पर 779, फिर आते हैं कैरन पोलार्ड 553, रोहित शर्मा के 540, सूर्य कुमार के 218 और यहाँ पर ईशान किशन के 182 रन। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो ईशान किशन का हाईएस्ट है यहाँ पर 99, रोहित शर्मा के 94, विराट कोहली के 92 not out, 82 not out और सूर्य के यहाँ पर 79 नॉट आउट की पारी खेली हुई है। मोस्ट विकेट्स की बात करें तो बुमराह ने सबसे ज्यादा विकेट्स निकाले हुए हैं, 24 विकेट, यहाँ पर हर्षल पटेल के 15 हैं, पोलार्ड के 12 और मोहम्मद सिराज के 8। लेकिन बेस्ट बॉलिंग की बात कर लेते हैं किसने करी है। हर्षल पटेल का रिकॉर्ड काफी अच्छा रहा है, प्लस मुझे लगता है ये विकेट उनको सूट भी कर सकता है। सो यहाँ पर हर्षल पटेल ने 5 विकेट निकाले हुए हैं, प्लस 4 विकेट भी निकाले हुए हैं अगेंस्ट मुंबई, और यहाँ पर बुमराह ने 3 और पोलार्ड ने भी 3 विकेट निकाले हुए हैं अगेंस्ट आरसीबी। कुछ प्लेयर मैचअप की बात करें सो टाइमल मिल्स ने जो है फैफ डुप्लेसिस को चार बॉलों में एक बार आउट किया हुआ है। यहां पर बुमराह की बात करें तो बुमराह ने चार बार आउट किया हुआ है विराट कोहली को। ये एक अच्छा और इंटरेस्टिंग बैटल होने वाला है, और लेकिन चौरासी बॉलें भी ली हैं, ये भी देखने वाली बात है। और जसप्रीत बुमराह मैक्सवेल को भी तंग करते हैं, आठ बार टोटल आउट कर चुके हैं यहाँ पर 122 बॉलों में। डेविड विली की बात करें सो डेविड विली ने रोहित शर्मा को एक बार आउट किया हुआ है और हर्षल पटेल ने पोलार्ड को जो है दो बार आउट किया हुआ है इकतीस बॉलों में। सो ये वाला जो बैटल है ये भी आपको देखने को मिल जाएगा हर्षल पटेल और पोलार्ड का, इवन डेविड विली और यहां पर रोहित शर्मा का भी है। रोहित शर्मा का बैट देखा देखा जाए तो सिर्फ छियालीस बॉलों में एक ही बार आउट है, लेकिन ज्यादा रन भी नहीं बनाने दिए हैं डेविड विली ने। सो ये भी एक इंटरेस्टिंग बैटल हो सकता है। बात करते हैं दोनों टीम्स की। सो यहां पर Royal Challengers Bangalore तीन मैच में से दो जीती है, एक ही हारी है। टीम काफी सॉलिड लग रही है और अब मैक्सवेल के आने से टीम मुझे लगता है और अच्छी हो जाएगी। फैफ डुप्लेसिस ओपन करेंगे, अच्छी चॉइस रहेगी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की। रिसेंट फॉर्म जो है काफी अच्छा है, सो स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाती है। अनुज रावत मुझे लगता है इस मैच के सबसे बड़े ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं, क्योंकि प्लेयर में टैलेंट है, शॉट्स हैं इसके पास। अगर ये बुमराह को जो है मतलब टैकल कर जाए तो मुझे लगता है इस मैच में अच्छी पारी खेल सकते हैं। सिलेक्शन बिल्कुल कम है, क्रेडिट सेवर का भी काम कर जाएंगे, प्लस ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। ऐसे प्लेयर जो है देखो सिलेक्शन बिल्कुल भी नहीं है, ओपन कर रहा है, चांस बहुत है कि रन्स करने का। हाँ वो बात अलग है, इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई है, स्टार्ट मिला है, कन्वर्जन नहीं हुआ है, ठीक है। सो आप अगर चाहें तो इस पर रिस्क ग्रैंड लीग में ले सकते हैं। विराट कोहली की बात करें, मुझे लगता है यार विराट कोहली को इस मैच में रन करने चाहिए। रीजन है कि मुंबई के अगेंस्ट यहां पर विराट, यहां पर रोहित शर्मा के अगेंस्ट रन करना चाहेंगे, सो uh, मुझे लगता है कि रन करने चाहिए। बाकी देखो रिसेंट फॉर्म आपको भी पता है, कभी रन आउट हो जाते हैं, कभी कुछ हो रहा है। सो विराट की रिसेंट जो टाइम है वो थोड़ा ठीक नहीं चल रहा है, बट लेट्स होप कि आज एक अच्छी पारी वो खेल जाएं। ग्लेन मैक्सवेल की बात करें सो ग्लेन मैक्सवेल जो है छुट्टियों के बाद अब आ रहे हैं, शादी के बाद देखते हैं कैसे परफॉर्मेंस रहती है।
इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे टीम के लिए। हो सकता है एक से दो मैच एडजस्ट होने में लग जाएं, लेकिन प्लेयर काफी सॉलिड है। ग्रैंड लीग में कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। स्मॉल लीग में मुझे लगता है एज अ नॉर्मल प्लेयर पहले मैच में ज्यादा बेटर रहेंगे। यहाँ पर बात करें दिनेश कार्तिक की, लगातार अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं और बार बार कह रहे हैं कि मुझे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में एज अ फिनिशर खिलाओ। तो लगातार अच्छी परफॉर्मेंस है, बिल्कुल आप अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो इनको, स्पेशली अगर टीम की पहले बैटिंग आती है। शाहबाज अहमद, मैंने लास्ट मैच में भी ये वाली बात आपको बोली थी शाहबाज के बारे में, ये ऐसा खिलाड़ी है जो स्मॉल लीग में रिस्की रहेगा, लेकिन ये ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी पिक है। ये आपको तीन से चार मैच में एक बार सरप्राइज करता रहेगा और लास्ट मैच में बैटिंग बहुत तगड़ी करी थी, अच्छे रन्स बनाए थे, सिलेक्शन इनका कम ही रहता है, प्लस ये आपको बॉलिंग से भी विकेट निकाल के दे सकते हैं। इस अभी तक इतनी खास बॉलिंग करवाई नहीं जा रही है, लेकिन जिस मैच में भी करेंगे ना ये दो से तीन ओवर वहां पर विकेट्स निकाल सकते हैं, क्योंकि प्लेयर में टैलेंट बहुत है, उन्हें पूरा मौका नहीं मिल रहा है कि बैटिंग भी काफी नीचे आ रही है, प्लस बॉलिंग कभी एक आधा ओवर करवाया जाता है, कभी वो भी नहीं करवाया जाता, लेकिन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। डेविड विली की बात करें, David Willey as a allrounder खेल रहे हैं, जिनको बैटिंग से भी लगातार प्रमोशन मिल रहा था, लेकिन अब क्योंकि मैक्सवेल आ गए हैं तो मुझे लगता है कि डेविड विली का डाउन जो है वो नीचे हो जाएगा। पहले रदरफोर्ड थे, तो वो एक हिटर थे, सो यहां पर अगर अब जरूरत पड़ती है तो मुझे लगता है सेकंड डाउन मैक्सवेल ही आने वाले हैं, बट स्टिल डेविड विली एक अच्छी पिक बन सकते हैं क्योंकि स्टार्टिंग में विकेट निकाल सकते हैं। आ, बात करें हसरंगा की, हसरंगा इस मैच के लिए अच्छी चॉइस बन सकते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन की विकेट्स निकाल सकते हैं इस मैच में, सो एक अच्छी पिक आपके लिए रहेगी। हर्षल पटेल, जैसा मैंने बताया मुंबई के अगेंस्ट रिकॉर्ड काफी अच्छा, और अगर टीम पहले बॉलिंग कर रही है यहां पर आरसीबी की, so captain vice captain small league में कर सकते हो, ग्रैंड लीग के लिए भी कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस बन जाती है। मोहम्मद सिराज से जितनी एक्सपेक्टेशन थी उतनी अभी तक डिलीवर नहीं हुई है, लेकिन ये खिलाड़ी है जो किसी भी मैच में आपको दो से तीन विकेट निकाल के दे सकता है। अच्छी ट्रम्प कार्ड पिक रहेगी क्योंकि अपने ओवर पूरे करते हैं, स्टार्टिंग में भी करेंगे फिर डेथ में करेंगे, सो विकेट्स निकाल सकते हैं, सो एक डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए जरूर रहेगी मोहम्मद सिराज। आकाशदीप की बात करें, बॉलिंग ठीक ठाक करी है, एक मैच में तीन विकेट भी निकाले थे, सो क्रेडिट सेवर की तरह आप ट्राई करना चाहते हो सो बिल्कुल कर सकते हो। इस मैच में क्रेडिट की वैसे भी बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। डेथ बॉलिंग की बात करें तो हर्षल पटेल और मोहम्मद सिराज इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की बात करें सो डुप्लेसिस हैं यहाँ पर, विराट कोहली, मैक्सवेल, हसरंगा, मोहम्मद सिराज, हर्षल पटेल टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं Mumbai Indians की, सो यहां पर तीन मैच में से तीनों हारी है, आ, काफी बेकार फॉर्म से जूझ रही है क्योंकि बॉलिंग में वो दम नहीं है। जैसा मैंने एक Ipl से पहले भी एक वीडियो इनकी रिव्यू वीडियो बनाई थी Mumbai Indians की, वहां पर ही मैंने यही कहा था कि बॉलिंग जो है ना वहां पर थोड़े से इतनी स्ट्रांग नजर नहीं आ रही है। यहाँ पर जसप्रीत बुमराह को सपोर्ट अभी तक कोई खास नहीं मिला है। अगर जोफ्रा आर्चर होते तो ये टीम एकदम से बहुत स्ट्रांग नजर आती, लेकिन वो है नहीं, इंजर्ड है, लेकिन काफी इन्वेस्ट उन पे किया है। तो लेट्स सी कैसे कम बैक करते हैं यहाँ पर Mumbai Indians. So Rohit Sharma open करेंगे, अच्छी चॉइस रहेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहती ही है, सो रोहित शर्मा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। प्लस इनका जो मैचअप है वो विली से ही है थोड़ा बहुत खतरा, बाकी मुझे लगता है टैकल कर सकते हैं अगर खुद रिस्क ना लें तो मुझे लगता है अच्छा स्कोर किया जा सकता है। ईशान किशन की बात करें, ये कैप्टन वाइस कैप्टन की अगेन एक और चॉइस बन जाती है, क्योंकि विकेट कीपिंग के आपको एक से दो कैच तो पकड़ के दे ही देंगे, प्लस अच्छी फॉर्म में भी है। लास्ट मैच अच्छा नहीं गया बट उससे पहले लगातार रन करके आ रहे हैं, सो कैप्टन वाइस कैप्टन की काफी हद तक सेफ चॉइस बन जाते हैं ईशान किशन। यहाँ पर बात करें अब इनके मिडिल ऑर्डर की, यहाँ पर देखो तिलक वर्मा है, यहाँ पर सूर्य कुमार यादव है और यहाँ पर ब्रूइस है। लास्ट मैच में ब्रूइस जो है वो डाउन नीचे मेंशन था, लेकिन वो वन डाउन आ गए थे। अब ये ना सोचना कि हर मैच में ब्रूइस ही वन डाउन बैटिंग करेंगे, यहाँ पर शफल टीम कर सकती है डिपेंडिंग अपॉन सिचुएशन। अगर यहाँ पर सपोज करो रोहित शर्मा जो है आ, वो खेल जाते हैं और ईशान किशन जो है वो पहले आउट हो जाते हैं, सो हो सकता है तिलक वर्मा को भी टीम प्रमोट कर दे वन डाउन में लेफ्ट हैंड राइट कॉम्बिनेशन को मेंटेन करने के लिए। सो ये चीज ग्रैंड लीग में स्पेशली बहुत ध्यान रखने वाली बात है। प्लस इवन सूर्य कुमार भी है, सपोज यहाँ पर आ, अच्छी पार्टनरशिप लग जाती है तो उस केस में सूर्या को भी वन डाउन प्रमोशन मिल सकता है। सो यहाँ पर आ, टीम जो है लेफ्ट हैंड राइट हैंड का भी कॉम्बिनेशन बना सकती है। लेकिन बात करें बेबी एबी डिविलियर्स की, सो ब्रूइस ने लास्ट मैच में काफी अच्छी इनिंग खेली। आ, मुझे लगता है खुद ही आउट होकर चले गए, स्टंप जो है स्पिनर को बाहर होकर खेल रहे थे और वो एक बीट हुई और सीधा सीधा स्टंप हो गए, लेकिन खेल काफी अच्छा रहे थे और क्रेडिट सेवर का काम करेंगे और जरूरत आने पर ये बॉलिंग भी कर सकते हैं, इस चीज का भी ध्यान रखना है। सो बिल्कुल आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। सूर्य कुमार यादव लास्ट मैच में काफी अच्छा खेले हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी स्पेशली अगर टीम की पहले बैटिंग आती है। तिलक वर्मा हर मैच में इंप्रेस कर रहे हैं, लग ही नहीं रहा है कि जैसे पहली बार खेल रहे हैं यहाँ पर Ipl में, और बहुत तगड़ी फॉर्म में है, हर मैच में रन कर रहे हैं। लास्ट मैच में तो बॉलिंग करने भी आ गए थे, सो आपके लिए एक अच्छी पिक बन जाती है और मुझे लगता है आपकी टीम में होने चाहिए कंसिडरिंग जिस तरीके से खेल रहे हैं। पोलार्ड की बात करें, अब पोलार्ड मुझे लगता है एक आधे मैच में ये बैटिंग बॉलिंग हर वो टाइम आ गया कि पोलार्ड अब देखना एक दो मैच में ना अच्छी परफॉर्मेंस आपको दे देंगे तगड़ी वाली, ऐसा मुझे लगता है। लास्ट मैच में पांच बॉल खेलने आए थे, उसी में शायद बाईस रन बना गए थे नॉट आउट। सो फॉर्म अच्छी है, अगर टीम की पहले बैटिंग आती है तो यहाँ पर पोलार्ड जो है इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। स्पेशली अब जो बॉलिंग भी मुझे लगता है पोलार्ड को एक से दो ओवर इस विकेट पर कर सकते हैं, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाती है। डैनियल सैम्स की बात करें, लास्ट मैच जो है काफी पिटाई हुई, सो चांसेस हैं कि टीम इनकी जगह रिप्लेसमेंट कर सकती है, अगर नहीं करती सो डिसेंट पिक है, ट्राइबल ऑप्शन रहेंगे, बट फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है, सो हल्का सा रिस्क बन जाते हैं। फेबियन एलन खेलते हैं, सो आपको बैटिंग बॉलिंग और फील्डिंग तीनों से कंट्रीब्यूशन करके दे सकते हैं, सो एक डिसेंट पिक है जिसे आप ट्राई कर सकते हो। मुरुगन अश्विन अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं और अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है सो ट्राई कर सकते हो, और स्पेशली क्योंकि लेग स्पिनर है और लेग स्पिनर यहाँ पर दो से तीन खिलाड़ी, विराट कोहली जो है वो थोड़ा सा तंग रहते हैं, मैक्सवेल काफी तंग रहते हैं, सो वहां पर उनके अगेंस्ट जो है विकेट्स निकाले जा सकते हैं। सो मुरुगन अश्विन एक ठीक पिक बन सकती है आपके लिए, स्पेशली अगर टीम पहले बॉलिंग कर रही है, क्योंकि ड्यू फैक्टर सेकंड इनिंग में आएगा, अगर आएगा तो वहां पर आप अवॉइड कर सकते हो, लेकिन फर्स्ट इनिंग में अच्छी पिक बन सकती है। जसप्रीत बुमराह आपकी टीम में होने चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो अगर मुंबई की पहले बॉलिंग आती है। एक्सपेक्टिंग कि आज आ, मुझे लगता है, एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आज एक से दो विकेट तो एटलीस्ट लेकर जाएंगे Bumrah. Tymal Mills death bowling करते हैं और डेथ में विकेट निकाल लेते हैं यूजुअली, और यहां पर जो है अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है तो बुमराह और टाइमल मिल्स दोनों इंपॉर्टेंट बन जाते हैं।
बेजल थम्पी ने स्टार्ट बड़ा अच्छा किया था, पहले मैच में विकेट्स निकाले थे, उसके बाद से थोड़े आउट ऑफ टच लगे हैं। हो सकता है टीम इनकी जगह उनाटकट को ट्राई कर सकती है। तो यहाँ पर आप ग्रैंड लीग के लिए ठीक चॉइस है, आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं, बट स्मॉल लीग में हल्का सा रिस्की बन जाएंगे। बात यहाँ पर डेथ बॉलिंग की बात करें सो बुमराह हैं और टाइमर मिल्स हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर। यहाँ पर रोहित शर्मा, ईशान किशन, सूर्य कुमार, तिलक वर्मा, पोलार्ड, बुमराह और मिल्स जो है वो टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। Small league captain vice captain की बात करें, भर भर के चॉइस है। आप इस मैच में देखोगे कोई किसको कैप्टन बनाएगा, कोई किसको कैप्टन बनाएगा, क्योंकि दोनों टीम पे यहाँ पर मुंबई और आरसीबी पे बड़े नाम काफी हैं। तो यहाँ पर डुप्लेसिस और ईशान किशन, ये मुझे लगता है कॉमन कॉम्बिनेशन हो सकता है। यहाँ पर रोहित शर्मा है, विराट कोहली है, हर्षल पटेल को एक इंटरेस्टिंग चॉइस बन सकती है, ज्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे, लेकिन मुझे लगता है अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है यहाँ पर आरसीबी की, सो हर्षल पटेल एक अच्छी चॉइस आपके लिए बन सकते हैं। इवन मैक्सवेल भी हैं, उनको भी चाहे तो ट्राई किया जा सकता है। ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, हर्षल पटेल और हसरंगा मुझे लगता है इंपॉर्टेंट होंगे। यहां पर पोलार्ड भी एक अच्छी पिक बन जाते हैं। और यहां पर अगर एक ऐसा खिलाड़ी जिस पर आपने पूरा रिस्क लेना है मेगा ग्रैंड लीग में, ठीक है ना, कि आर या पार, सो वो अनुज रावत इस मैच में हो सकता है। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की teams. So wicket keeping section में हमारे पास तीन ऑप्शन है, ईशान किशन है, यहाँ पर दिनेश कार्तिक हैं और अनुज रावत हैं। सो तीनों ही अच्छे खिलाड़ी हैं। ईशान किशन तो आपकी टीम में होने ही चाहिए, ओपन कर रहे हैं, प्लस विकेट कीपिंग फॉर्म भी अच्छी है, कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस है। दिनेश कार्तिक हैं जो लगातार फिनिशिंग का रोल कर रहे हैं और हमेशा अच्छा कर रहे हैं जब जब मौका मिला है, तो इनको भी ट्राई कर सकते हो। अनुज रावत का सिलेक्शन बिल्कुल कम है, क्रेडिट भी सेव कर जाएंगे और यहाँ पर इस मैच में अच्छा कर सकते हैं अगर यहाँ पर खुद ना उठे, क्योंकि इसके पास शॉट्स हैं और ये छक्के लगा लेता है, लेकिन यह है कि खुद बार टेम्परामेंट उतना अभी तक नहीं दिखाया कि खुद ही आउट होके चले जाते हैं। तो लेकिन इस मैच में सामने की टीम में देखें सो एक थ्रेट जो है वो है बुमराह, अगर उनको नेगेट कर जाएं सो अच्छी इनिंग खेल सकते हैं। सो रावत को भी आप ट्राई कर सकते हैं। अब बैटिंग सेक्शन में बात करें, भर भर के पिक्स हैं इस यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में। सो यहाँ पर मैं विराट कोहली, फैफ डुप्लेसिस दोनों को लेकर जा रहा हूं। यहाँ पर मैंने रोहित शर्मा को भी लिया है, सिलेक्शन कम है आज के मैच में। यहाँ पर तिलक वर्मा को भी मैं लेके जा रहा हूं और यहाँ पर सूर्य कुमार को। यहाँ पर एक और ऑप्शन है, आप छह बैट्समैन के साथ भी खेल सकते हैं। मैक्सवेल भी एक अच्छा ऑप्शन है जिनको आप अपनी टीम में ले सकते हैं इन प्लेस ऑफ अगर आप यहाँ पर रोहित को ड्रॉप करें या विराट को ड्रॉप करके या इवन सूर्य को ड्रॉप करके आप यहाँ पर मैक्सवेल को भी ले सकते हैं। बाकी और किसी के खेलने के चांसेस नजर नहीं आ रहे हैं और आप चाहें तो इनमें से एक खिलाड़ी को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ भी जा सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें तो यहाँ पर मैंने हसरंगा को लिया है, हसरंगा इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में। शाहबाज भी क्रेडिट सेवर का काम करके दे रहे हैं, इस वजह से सिलेक्शन ठीक है इनका। यहाँ पर ब्रूइस भी एक क्रेडिट सेवर की पिक बन जाएगी क्योंकि आपको एट क्रेडिट का प्लेयर लेना पड़ेगा, तो उसके ऊपर भी हम अभी बात करेंगे। विली है।
जो अच्छा कर सकते हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हो। डैनियल सैम्स के खेलने के चांसेस कम है। फेबियन एलन खेलते हैं, सो एट क्रेडिट में अच्छी पिक बन जाएंगे। प्रभु देसाई जिस मैच में भी खेलते हुए दिखे, सपोज अनुज रावत की फॉर्म जो है अगर टीम को लगे कि यार मौके काफी दे लिया, अब किसी और को ट्राई करते हैं, और आपको यहाँ पर प्रभु देसाई किसी भी मैच में ट्राई खेलता हुआ दिख जाए, अच्छा खिलाड़ी है। जैसे कल के मैच में साई सुदर्शन के बारे में आपको बताया था और काफी अच्छी इनिंग उन्होंने भी खेली थी। सो प्रभु देसाई जो है अच्छी पिक बन जाएंगे और खेलते हैं। तो यहाँ पर पोलार्ड भी एक पिक है जो आप ट्राई कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा अगर टीम की पहले बॉलिंग यहाँ पर बैटिंग आती है मुंबई की, तो पोलार्ड को अपनी टीम में लेने की, उस केस में हम एक बैट्समैन को ड्रॉप करके चलेंगे। बॉलिंग में यहाँ पर जो तीन खिलाड़ी हैं जो हमारी टीम में होने चाहिए वो है हर्षल पटेल, मिल्स और बुमराह। यहाँ पर और ऑप्शन जो है काफी अच्छे हैं। मुरुगन अश्विन एक अच्छी पिक हो सकते हैं। सिराज को लोग ट्राई नहीं कर रहे हैं, सिराज खतरनाक है, विकेट्स निकाल सकता है, ठीक है। यहाँ पर एट क्रेडिट में जो अवेलेबल पिक्स हैं वो आकाशदीप और बेजल थम्पी भी है। सो हमने जैसे ही बुमराह को ले लिया, अब हमारे पास एट क्रेडिट का हमें एक प्लेयर लेना होगा टीम कंप्लीट करने के लिए। सो बेजल थम्पी हैं, आकाशदीप हैं, आकाशदीप अच्छा कर रहे हैं, सो आकाशदीप के साथ जा सकते हो अगर टीम पहले बॉलिंग करती है। यहाँ पर ब्रूइस हैं जो वन डाउन खेले थे और खेले भी काफी अच्छा थे, तो ब्रूइस को एक कंसीडर कर सकते हो। शाहबाज की बात करें, हल्का सा रिस्क रहेगा क्योंकि बॉलिंग ज्यादा करवा नहीं रहे हैं, किसी भी मैच में करवा सकते हैं वो एक अलग बात है, लेकिन अभी नहीं करवा रहे हैं और बैटिंग काफी नीचे आ रही है। यहाँ पर एट क्रेडिट में फिर हमारे पास आ जाते हैं अनुज रावत। सो मैं इस मैच में अनुज रावत को अपनी टीम में ले रहा हूँ। सो ये बन रही है स्मॉल लीग की टीम। इसमें हम एक बैट्समैन को ड्रॉप करके मैं सोच रहा हूँ पोलार्ड को लिया जाए टीम में, आ, लेकिन फिर वो देखना होगा किस बैट्समैन को, क्योंकि सारे ही यहाँ पर तिलक वर्मा, आ, बाकी चारों तो बड़े नाम हो गए और तिलक वर्मा अपना काम कर रहे हैं, प्लस एट क्रेडिट में मिल रहे हैं, सो वो भी एक अच्छी पिक बन जाती है। सो ये रहेगी स्मॉल लीग की टीम, इसमें एक से दो चेंज होंगे। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें सो काफी अच्छे ऑप्शंस हैं, लेकिन मैंने कैप्टन जो है फैफ डुप्लेसिस को किया और वाइस कैप्टन जो है हर्षल पटेल को किया है। यहाँ पर आप बैटिंग सेक्शन में बहुत अच्छे ऑप्शन है, ईशान किशन भी ऑप्शन है, आप इन सबको ट्राई कर सकते हो और मैक्सवेल को भी ना भूलना, किसी भी मैच में आज खेल रहे हैं, हो सकता है अच्छा कर जाए। सो आप चाहें तो विराट या फिर रोहित की जगह मैक्सवेल को भी ले सकते हैं। सो अब कर लेते हैं बात यहाँ पर Ballebaazi ऐप की। तो यहाँ पर यहाँ पर क्रेडिट का इशू नहीं आ रहा है, लेकिन अभी के लिए मैंने सेम टीम यहाँ पर रखी है। पंट ले रहा हूँ यहाँ पर जो है अनुज रावत पे, आ, सो लग रहा है अच्छा कर सकते हैं, हो सकता है आते ही आउट हो जाए क्योंकि खिलाड़ी ऐसा ही है, शॉट्स लगाता है या आउट होता है, लेकिन मुझे लगता है अच्छा आज करना चाहिए। उम्मीद है, देखते हैं उम्मीदों पर खरा उतरते हैं नहीं, लेकिन हम चाहें तो यहाँ पर अनुज रावत की जगह यहाँ पर एक क्रेडिट बच रहा है, सो उसमें हम पोलार्ड ले सकते हैं। सो वो डिसाइड करेंगे जब टॉस हो जाएगा उसके बाद, ठीक है। आप क्रिएट यहाँ पर, यहाँ पर कोई क्रेडिट का इशू नहीं है और सिर्फ एक बैट्समैन से भी आप टीम बना सकते हो। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE Refer Code है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स मैंने आपके लिए क्रिएट करी हैं। सो टीम नंबर वन, यहाँ पर हर्षल पटेल और हसरंगा कॉम्बिनेशन मैंने ट्राई किया है। इसमें जो है हमने पोलार्ड को अपनी टीम में रखा है और यहाँ पर सूर्या को नहीं रखा है। सो क्योंकि लग रहा है कि यहाँ पर हर्षल पटेल या फिर जो हसरंगा है वो मिडिल ऑर्डर में थोड़ा सा हलचल मचा सकते हैं, सो उस वजह से हमने नहीं लिया है। बाकी यहाँ पर ये टीम जो है टीम वन बन जाएगी ग्रैंड लीग की। टीम टू की बात करें तो यहाँ पर बुमराह को कैप्टन रखा है और वाइस कैप्टन जो है ईशान किशन को रखा है। ये वाली टीम जो है अगर मुंबई की पहले बैटिंग आती सॉरी पहले यहाँ पर बॉलिंग आती है तो बुमराह उस केस में ज़्यादा अच्छे कैप्टन चॉइस बन जाते हैं। सो आप ये टीम उस केस में यूज कर सकते हैं। सो इसी तरीके से आप मल्टीपल टीम्स भी बना सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी आप अगर मेगा ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो एक प्लेयर को भी कैप्टन मल्टीपल टीम्स में कर सकते हो। सो स्मॉल लीग की टीम ये रहेगी, फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई है, पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से आज कौन सा बड़ा प्लेयर रन करने वाला है और कौन सा बड़ा प्लेयर आपके हिसाब से फ्लॉप हो सकता है, कमेंट करके जरूर बताना। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.